Hello friends, competition community के वीकली current affairs Program में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं हेमंत प्रधान। आइए फ्रेंड्स, आज हम स्टार्ट करते हैं पिछले वीक में Science & Technology and Environment से रिलेटेड कौन से ऐसे महत्वपूर्ण current affairs थे जो आपके एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट थे, और हम कवर करने वाले हैं Science & Technology and Environment sector से रिलेटेड उन सभी महत्वपूर्ण फैक्ट को। हमारा अप्रोच जो रहेगा इसमें डायनेमिक के साथ साथ स्टैटिक अप्रोच भी रहेगा जो आपके एग्जाम में ज्यादा यूजफुल साबित होगा। तो पिछले वीक में हमने लास्ट जो current affairs कवर किया था वो किया था 5 मार्च तक का, और 5 मार्च के आगे आज हम कवर करने वाले हैं 6 मार्च से लेके 12th मार्च तक के बीच के सभी इंपॉर्टेंट current affairs को, जो किससे रिलेटेड होगा, Environment plus Science & Technology से रिलेटेड होगा। तो देखते हैं इसमें कि कौन सी ऐसी महत्वपूर्ण बातें हैं जो आपको जानना है। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए, सबसे पहले आपका फर्स्ट पॉइंट देखिए कि यहाँ पे लिखा हुआ है राष्ट्रीय सुपर कंप्यूटिंग मिशन के तहत आईआईटी रुड़की में पेटा स्केल सुपर कंप्यूटर परम गंगा स्थापित किया गया। ये परम गंगा क्या है? परम गंगा क्या है? ये है एक सुपर कंप्यूटर। तो सुपर कंप्यूटर के स्टार्टिंग में यहाँ पे समझना है सबसे पहले न्यूली डेवलप्ड सुपर कंप्यूटर कौन सा है? Param Ganga, point number 1। Point number 2 कि यहाँ पे लिखा हुआ है राष्ट्रीय super computing mission, national super computing mission, ये इंपॉर्टेंट है, ये अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। वर्ष 2015 में इसे स्टैब्लिश किया गया था और एक्चुअल में ये जो 2015 में स्टार्टेड, स्टार्ट हुआ एनएसएम जो है तीन महत्वपूर्ण पार्ट को कवर करता हुआ हमारा सुपर कंप्यूटर डेवलपमेंट Program को आगे बढ़ा रहा है। पहला है कि हम असेंबल्ड जो है करेंगे इंडिया में, मतलब स्वदेशी असेंबल्ड होगा। दूसरा ये होगा यहाँ पे उसके पार्ट्स की मैन्युफैक्चरिंग भी की जा सकेगी, और तीसरा है डिजाइन भी इंडिया में किया जा सकेगा। ये तीन महत्वपूर्ण उद्देश्यों को लेकर आगे बढ़ रहा है। ठीक है, तो नेशनल सुपर कंप्यूटिंग मिशन के द्वारा नया प-, जो है सुपर कंप्यूटर कौन सा है? परम गंगा। ठीक है, अब ये नेशनल सुपर कंप्यूटिंग मिशन को चलाता कौन है? जैसे कि ये मेंस का भी आपका टॉपिक का पार्ट है और cgpsc प्रीलिम्स में भी या व्यापम में भी ये क्वेश्चन पूछे गए हैं। ठीक है, तो यहाँ पे देखते हैं कि जो एनएसएम है एक्चुअल में ये किससे, ministry of electronics and information technology, electronics and सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय plus department of Science & Technology, विज्ञान तथा प्रौद्योगिकी विभाग द्वारा संयुक्त रूप से इसे संचालित किया जाता है। और उसे एग्जीक्यूट कौन करता है, क्रियान्वित कौन करता है? सीडैक। ठीक है, सीडैक का फुल फॉर्म यहां लिखेंगे centre for development of advance computing plus Bharatiya Vigyan Sansthan, Indian Institute of Science. ठीक है, जिसका हेडक्वार्टर कहां पे है? बेंगलोर में है। तो इनके द्वारा क्या है, इसे एग्जीक्यूट किया जाता है। तो यहाँ पे आपको बताना जरूरी है, ये समझता हूं कि नेशनल सुपर कंप्यूटिंग मिशन से रिलेटेड ये फैक्ट आपके लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है। प्लस हम सुपर कंप्यूटर की कुछ बातों को भी समझेंगे। तो जैसे कि सुपर कंप्यूटर में इंडिया का फर्स्ट सुपर कंप्यूटर कौन सा था? तो परम सीरीज का ही था, वो था परम 8000, ठीक है, परम 8000। प्रेजेंट सिनेरियो में सबसे फास्टेस्ट कंप्यूटर या सबसे पावरफुल सुपर कंप्यूटर कौन सा है? तो वो है आपका परम प्रवेग। परम प्रवेग जिसकी स्पीड कितनी है? 3.3 पेटाफ्लॉप्स है। तो ये पेटाफ्लॉप्स कौन सी बला है? ये है पेटाफ्लॉप्स एक सुपर कंप्यूटर की क्या है, स्पीड को मेजरमेंट किया जाता है, जिसमें उसके जो प्रोसेसर लगे होते हैं, ठीक है, जैसे I three, I four, I five, I six, इस टाइप से आप प्रोसेसर जानते हैं। सिमिलरली सुपर कंप्यूटर में बहुत ही सुपर फास्ट इस प्रकार के प्रोसेसर लगे होते हैं, तो इसकी स्पीड को मेजरमेंट किससे किया जाता है? पेटाफ्लॉप से मेजरमेंट किया जाता है। इसका मतलब है प्रति सेकेंड 1000 ट्रिलियन फ्लोटिंग पॉइंट ऑपरेशंस के रूप में इसे व्यक्त किया जाता है। किसे? पेटाफ्लॉप्स को, ठीक है, क्लियर हो गया। अब उसके बाद देखते हैं कि ये जो परम गंगा है इसकी स्पीड कितनी है? 1.6 पेटाफ्लॉप्स है, ठीक है। अब आपको पूछा जाए कि top three, top three super computer of India अगर आपको पूछा जाए प्रेजेंट सिनेरियो में, वर्तमान में, तो सबसे फास्टेस्ट परम प्रवेग जो अभी रिसेंटली इंट्रोड्यूस हुआ है फरवरी 2022 में। और उसके बाद देखते क्या है परम सिद्धि, उसके बाद देखते हैं प्रत्युष जो एक मेटेरियोलॉजिकल मौसम विज्ञान संबंधित आंकड़ों को देने के लिए सुपर कंप्यूटर स्थापित किया गया था, पुणे में ही इसे स्थापित किया गया था। इसके पहले अभी जितने भी एग्जाम वगैरह में आप देखते हैं तो परम सिद्धि को एग्जाम पूछा जा चुका है। परम प्रवेग अभी प्रेजेंट सिनेरियो में सबसे फास्टेस्ट सुपर कंप्यूटर है। ये बातें सभी को याद रखनी चाहिए। अब मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ बातें याद रखनी होगी कि चूंकि आपके इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी का पार्ट है पेपर 4 में, तो यहाँ पे देखते क्या है, नेशनल सुपर कंप्यूटिंग मिशन के जो है चार प्रमुख स्तंभ है, ठीक है। हमने इससे पहले क्या देखा, इसके पहले देखा कि उसका डेवलपमेंटल जर्नी, एक है असेंबल करना, दूसरा है मैन्युफैक्चरिंग करना, निर्माण करना, और तीसरा क्या है आपका, वो है आपका डिजाइन करना। लेकिन यहाँ पे वो स्तंभ है जो क्या है, नेशनल सुपर कंप्यूटिंग मिशन के चार पिलर, पिलर्स कहले, कहलाते हैं। एक है उसका बेसिक फंडामेंटल स्ट्रक्चर, दूसरा इसका एप्लीकेशन पार्ट, तीसरा रिसर्च एंड डेवलपमेंट और चौथा ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट। ये इसके चार स्तंभ हैं, ठीक है, ये याद रखिएगा, ये आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। Now come to the second part. तो यहाँ पे देखिए अगला जो है, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है कि उष्णकटिबंधीय वन यानी कि ट्रॉपिकल फॉरेस्ट पर जलवायु परिवर्तन और मानव गतिविधियों के दोहरे दबाव के कारण दुनिया के सबसे बड़े वर्षावन, सबसे बड़ा वर्षावन कहाँ पे है? अमेजन फॉरेस्ट। अमेजन फॉरेस्ट आप देख रहे हैं कि टोटल आप देखेंगे कि साउथ अमेरिका का लगभग जो है काफी बड़ा पार्ट जो है यहाँ ब्राजील कवर करता है, ब्राजील का 40% अकेला अमेजन फॉरेस्ट का जो है कवर करता है। तो अमेजन फॉरेस्ट क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि ये ट्रॉपिकल फॉरेस्ट है, उष्णकटिबंधीय वर्षावन है जिसमें कि सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है। इस अर्थ में सबसे ज्यादा जैव विविधता कहाँ पाई जाएगी? यहाँ पे इस अमेजन फॉरेस्ट में।
ठीक है। तो यहाँ पे ये जो देख रहे हैं ब्राजील वाला पार्ट, और आपको ये भी पता होगा कि वर्ल्ड का सबसे ज्यादा बायोडाइवर्सिटी कौन से कंट्री में है, तो उसमें भी हम एग्जाम्पल आंसर क्या लिखते हैं, ब्राजील को कवर करते हैं। अब आपको समझ आ रहा होगा कि ये बायोडाइवर्सिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से इसलिए इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि plant are the producer, plant पौधे जो होते हैं उत्पादक होते हैं, और पौधों की सबसे घनी, सबसे डेंस जो है वैरायटी या सबसे ट्रॉपिकल फॉरेस्ट की जो सबसे यहाँ पे वैरायटी मिलती है वो कहाँ पे है, आपका अमेजन फॉरेस्ट में, जो ब्राजील का 40% पार्ट है। तो यहाँ पे क्या कहा जा रहा है कि ह्यूमन एक्टिविटीज, ठीक है, ह्यूमन एक्टिविटीज और यहाँ पे क्लाइमेट चेंज के कारण इस पर खतरा आ रहा है। कौन सा खतरा आ रहा है कि जब इसमें यह होता है कि जब भी आ, आ, इसमें ये होता है कि जब किसी Environmental पार्ट को आप डैमेज करो तो वो अपने आप अपने घाव की पूर्ति कर लेता है, उसे हम होम्योस्टेसिस कहते हैं। तो यदि हम यहाँ पे इसे डैमेज कर देते हैं तो सूखा या आग लगना जैसे मतलब उसका डैमेज कर रहे हैं, वो क्षमता क्या हो जाता है, डिक्रीज हो सकता है, जिसमें कि फ्यूचर में ये जो डेंस फॉरेस्ट है, वेरी डेंस फॉरेस्ट है, ये अब किसमें बदलने की संभावना है, ये हो सकता है कि फ्यूचर में सवाना पारिस्थितिक तंत्र, savanna type of ecosystem convert हो सकता है। अब सवाना क्या है, देखो मोस्टली सवाना जो ग्रास लैंड है, इसमें क्या होते हैं कि पेड़ बहुत दूर दूर होते हैं और ग्रास भी क्या होते हैं, बड़े बड़े ग्रास होते हैं, जिसमें कि जैसे कि जिराफ या जेबरा या आप नेशनल ज्योग्राफी चैनल वगैरह में देखते होंगे, दूर दूर में इस प्रकार के जो है जानवर चर रहे होते हैं, ग्रेजिंग कर रहे होते हैं, इसमें कि ट्रीज जो होता है ऐसा क्लोज कैनोपी नहीं बनाता। तो यहाँ पे होता क्या है, सनलाइट की अवेलेबिलिटी तो बहुत ज्यादा है, लेकिन यहाँ पे रेनफॉल रिलेटिवली कम होता है। यदि रेनफॉल भी होता तो फिर तो ट्रॉपिकल वाली सिचुएशन बन जाती कि सनलाइट भी है और आपका रेन भी है, ठीक है, तो एक फेवरेबल कंडीशन हो जाता जिसमें कि अच्छे टाइप के ट्रीज ग्रो करते, लेकिन वहां पे क्या होता है कि बारिश जो होता है रिलेटिवली कम होती है, सनलाइट अवेलेबिलिटी है, इसलिए क्या है दूर दूर इस प्रकार की ग्रास ट्रीज मिलेगा और ग्रास बड़े बड़े मिलेंगे। तो यहाँ पे देखिए इस पर क्या है, ये कन्वर्ट हो सकता है किसमें, सवाना जो इकोसिस्टम है फ्यूचर में कहा जा रहा है, क्योंकि यहाँ पे इस बात को फोकस करके कहा गया है इस रिपोर्ट में जो रिसेंटली पब्लिश हुई है कि सवाना पारिस्थितिक तंत्र एक ट्रॉपिकल ग्रासलैंड होता है जिसमें कि वर्ष भर गर्म तापमान होता है। मैंने कहा टेम्परेचर ज्यादा होता है और सिर्फ गर्मी में ही मानसूनी वर्षा होती है, बाकी समय जो होता है जनरली ये रेनफॉल कम होता है, एनुअल प्रेसिपिटेशन जो है रिलेटिवली कम होता है। जिसमें कि हम देखते हैं इसका एग्जाम्पल अफ्रीका, अमेरिका, ठीक है, साउथ अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, कंगारू वगैरह जहाँ पे ग्रेजिंग करते हैं वो भी क्या है, सवाना ग्रासलैंड है। इंडिया में भी पाया जाता है, म्यांमार, थाईलैंड, मेडागास्कर एटसेट्रा। तो ये बस याद रखना, ये रिसेंटली पब्लिश हुआ है, एनवायरनमेंट से रिलेटेड एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है, कुछ कुछ बातें इससे रिलेट हमने किया जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आगे देखते हैं हम कि पर्यावरण पर्यावरण वन एवं जलवायु मंत्रालय के द्वारा के सहयोग से राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र यानी कि एनसीआर नेशनल कैपिटल रीजन तथा आसपास के क्षेत्रों में वायु गुणवत्ता प्रबंधन आयोग CAQM, तो ये एक स्टेटरी बॉडी है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का, ठीक है। तो वो क्या कर रहा है कि स्वच्छ वायु की दिशा में संवाद एक जो है वहां पे गुरुग्राम यानी कि गुड़गांव, फॉर्मर जो पुराना नाम है गुड़गांव, जिसकी गुरुग्राम अभी लेटेस्ट नाम है, तो वहां पे इस प्रकार का एक कॉन्फ्रेंस या मीटिंग हुई थी। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्या है कि C A Q M, C A Q M के में क्या होता है कि ये वही से वो आठ इंपॉर्टेंट पैरामीटर जिसको हम कहते हैं एयर क्वालिटी इंडेक्स। तो एयर क्वालिटी इंडेक्स में दस ऐसे पॉल्यूटेंट को मेजरमेंट किया जाता है। ये दस पॉल्यूटेंट को ही हम क्या कहते हैं, सॉरी आठ पॉल्यूटेंट को ही क्या कहते हैं, एयर क्वालिटी इंडेक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ समझते हैं कि ये किस क्षेत्र में कितना पॉल्यूशन है, कहाँ पे नहीं है। तो सबसे पहले क्या लिखेंगे, ये दस एयर एयर क्वालिटी इंडेक्स के दस नाम जो है बड़े इंपॉर्टेंट है। इसे इस प्रकार भी आप लिख सकते हैं, जैसे कि ये मान लो पाई चार्ट बना लिए, इस प्रकार ये चार हो गया, उसके बाद ये पांच, फिर छह, फिर सात और फिर आठ, ठीक है। सबको फिल करिए भाई। तो यहाँ पे देखते हैं पहला एस ओ टू, ठीक है, फिर लिखते हैं एन ओ टू, ठीक है, उसके बाद लिखते हैं कार्बन मोनोऑक्साइड और इसके बाद लिखते हैं ओ थ्री ओजोन, ठीक है, ये ओजोन है। उसके बाद आप देखते हैं कि अमोनिया, अमोनिया, उसके बाद देखते हैं लेड पीबी, और उसके बाद क्या देखते हैं यहाँ पे, ये है आपका पर्टिकुलेट मैटर 2.5 और पर्टिकुलेट मैटर 210। तो जो पराली वगैरह जलाते हैं वो सब चीज़ें में पर्टिकुलेट मैटर निकलता है, पेंट और दूसरे प्रकार की चीज़ों में। तो these are the eight important pollutant जिसके आधार पर हम किसी एरिया में एयर की क्वालिटी को मेजरमेंट करते हैं, ठीक है। ये एग्जाम में पूछा गया है। तो यहाँ पे सी ए क्यू एम जो है अभी रिसेंटली इसे क्या ऑर्डिनेंस के द्वारा, अध्यादेश के द्वारा बनाया गया था राष्ट्रपति के द्वारा। तो ये इसमें क्या होते हैं, इसके चेयरमैन जो होते हैं किसी भी स्टेट के जो चीफ सेक्रेटरी होते हैं उसके चेयरमैन होते हैं, ठीक है। या फिर हम कहेंगे कि इसका जो टेन्योर है वो क्या तीन साल होता है और अधिकतम जो है सत्तर साल तक कोई भी व्यक्ति यहाँ पे आ, इस चेयरमैनशिप कर सकता है, ठीक है। या फिर हम देखते हैं सुप्रीम लाइक दूसरे केस में हम कहेंगे कि जो सेंट्रल में जो होते हैं दो दूसरे जॉइंट सेक्रेटरी लेवल के कोई ऐसे ऑफिसर जो है यहाँ पे इसके चेयरमैन हो सकते हैं, ठीक। क्लियर हो गया। अब बात करते हैं आगे कि भारत श्रीलंका द्विपक्षीय समुद्री एक्सरसाइज यानी जो है ये अभ्यास किया गया है नौवां संस्करण, नाइन्थ वाला। तो आपको कई बार एग्जाम में पूछा गया है S L I N E X, ठीक है। तो यहाँ पे इसे डिकोड करो, S L Sri Lanka, I N India और ई एक्स एक्सरसाइज यानी अभ्यास।
तो श्रीलंका इंडिया एक्सरसाइज, कौन सा एक्सरसाइज? नेवल टाइप का एक्सरसाइज, ठीक है, यानी कि समुद्री इस प्रकार का हम अभ्यास करते हैं। कब से कब हुआ था? सात से दस मार्च। डेटा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन दो चरणों में हुआ था, जो पहला चरण में विशाखापट्टनम में, दूसरा बंगाल की खाड़ी में हुआ था। ये चीज याद रखेंगे। इंडिया की तरफ से जो है इसको लीड कर रहा था आईएनएस किर्च। आईएनएस समझते हैं, Indian navy ship, Indian navy ship याद रखेंगे। तो इंडियन नेवी शिप कौन सा? किर्च। और श्रीलंका की तरफ से एस एल एन एस लिखा है, तो श्रीलंका नेवी शिप सयूराला। तो ये दोनों नाम आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं। और ये एक्सरसाइज में आपको ये फुल फॉर्म पूछा गया है कि स्लिनेक्स का जो अभ्यास हुआ है वो कौन-कौन से देशों के बीच में हुआ, ये एग्जाम में पूछा जा चुका है। आगे देखते हैं हम, आगे देखते हैं हम कुछ और बातों को, जिसमें कि देखिए यहाँ पे कि भारतीय तारा प्रौद्योगिकी संस्थान इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ एस्ट्रोफिजिक्स के वैज्ञानिकों ने हाल में ही सूर्य के क्रोमोस्फीयर में प्लाज्मा जेट के पीछे के विज्ञान का पता लगाया है। जो क्रोमोस्फीयर होता है वो वायुमंडलीय परत है जो सूर्य की किरणें या सूर्य की दिखाई देने वाली सतह के ठीक ऊपर होती है। इट इज सिमिलर लाइक ये होता है कि सूर्य की सतह के ऊपर ऐसा लगता है कि कोई गर्म चीज जो है उबल रही है और थोड़ा सा इस प्रकार का भापनुमा चीजें निकल रहा है। तो उसके पीछे एक चीज होता है कि आ, उसे हम कहते हैं, देखो आपको प्लाज्मा उसे कहते हैं। बेसिकली क्या है, किसी भी मैटर की तीन स्टेज हो सकते हैं, एक होता है सॉलिड, दूसरा होता है लिक्विड, तीसरा होता है गैस। लेकिन चौथी फेज कौन सी है, चौथी अवस्था क्या है, उसे हम कहते हैं प्लाज्मा अवस्था। तो ये प्लाज्मा अवस्था है, ठीक है। तो वो चीजें यहाँ पे ऑब्जर्व हुई हैं, बस इतना जानिए आप, क्लियर हुआ। आगे देखते हैं हम कि जितेंद्र सिंह कौन है, Science & Technology मिनिस्टर ने के विभाग ने विज्ञान प्रौद्योगिकी विभाग की महिला वैज्ञानिक योजना से से 75 सफलता की कहानियों पर एक पुस्तक का विमोचन किया गया है। अब ये किस दिन किया गया था? 8 मार्च को, राष्ट्रीय महिला दिवस के दिन में। इसीलिए केवल 75 ऐसे महत्वपूर्ण महिला वैज्ञानिकों को समर्पित करते हुए इनकी स्टोरी इसमें मेंशन की गई है। अगर आप बात करें कि आप जैसे कि महिला वैज्ञानिक में आप टेसी थॉमस का नाम लिख सकते हैं, कौन है? मिसाइल वुमेन ऑफ इंडिया, जो अग्नि सीरीज के मिसाइल बनाने में सबसे जो महत्वपूर्ण योगदान था इन्हीं का था, क्योंकि डॉक्टर कलाम के रिटायरमेंट के बाद से क्या है, डॉक्टर टेसी थॉमस के नेतृत्व में ही अग्नि सीरीज की मिसाइल जो इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल है, आईसीबीएम कैटेगरी, आईसीबीएम कैटेगरी की मिसाइल बनाने में कौन है योगदान दिए? टेसी थॉमस, इसलिए उनको अग्निपुत्री कहा जाता है। तो ऐसे इसरो में है, डीआरडीओ में आपको पता होगा कि आ, हम मंगलयान को लॉन्च करने में भी वहाँ महिलाओं का कितना योगदान था, ठीक है। वैसे डीआरडीओ में कार्यरत बहुत सारी जो है लेडी साइंटिस्ट हैं, तो उनको समर्पित करते हुए 75 सफलता की कहानियां, ये बेसिकली पुस्तक का विमोचन Science & Technology मिनिस्ट्री के द्वारा किया गया है। क्लियर हुआ। इसके बाद देखते हैं भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान द्वारा आयोजित पूसा कृषि विज्ञान मेला 2022 का शुभारंभ किया गया है। ये जो है 9 से 11 मार्च को ही हुआ था। इसका मुख्य थीम था कि तकनीकी ज्ञान से आत्मनिर्भर किसान। भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के महानिदेशक, पहली बात तो ये पूछा गया आईसीएआर का फुल फॉर्म क्या है, Indian Council of Agriculture Research, ठीक है। इसका फाउंडेशन आपको बता दूं कि बिफोर इंडिपेंडेंस हो गया था, आजादी के पहले क्या इसकी स्थापना हो गई थी, किसकी, आईसीएआर की। आपको एग्जाम में क्या पूछा जाता है, आईसीएआर का चेयरमैन कौन है, तो डॉक्टर त्रिलोचन महापात्र, ये क्या है, इसके चेयरमैन है, ठीक है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, न्यू दिल्ली पे है। क्लियर हो गया। तो यहाँ पे याद रखेंगे जो डिफरेंट डिफरेंट अलग अलग एग्रीकल्चर से रिलेटेड नई नई टेक्नोलॉजी जो हम मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ते हैं, जो पेपर फोर में है, तो वहां पे याद रखेंगे ये इसमें जो मेंशन की गई है नई नई टेक्नोलॉजी, जिसमें कि स्मार्ट एंड डिजिटल कृषि, एग्री स्टार्टअप, किसान उत्पादक संगठन, जैविक और प्राकृतिक खेती, ठीक है। इसमें कि हम देखते हैं ऑर्गेनिक फार्मिंग की बात की रही की जा रही है, नेचुरल फार्मिंग की बात की जा रही है, संरक्षित खेती, हाइड्रोपोनिक एरोपोनिक कृषि, इसमें कि मृदा रहित खेती भी उसे कहते हैं, वर्टिकल खेती, कृषि उत्पादों के निर्यात, ये सब चीजें आप लिख सकते हैं किसी भी लाइक लेटेस्ट सिनेरियो में कि हम एग्रीकल्चर के सेक्टर में नई नई टेक्नोलॉजी कौन सो कौन कौन सा हम क्या कर रहे हैं, इंट्रोड्यूस कर रहे हैं। तो these are the important technology that we are introducing in the sector of agriculture. Clear हो गया। तो ये पॉइंट आपको याद रखना है। आगे देखते हैं हम, बड़ा इंपॉर्टेंट है ये भी। तो यहाँ पे देखिए क्या है कि ऑस्ट्रेलिया के सेना प्रमुख lieutenant general Richard Maxwell Burr ने भारत में उनका विजिट हुआ था, और ये विजिट हुआ था तो यहाँ पे देखते हैं रिचर्ड मैक्सवेल बर ने भारत के सेनाध्यक्ष, नौसेनाध्यक्ष और वायुसेनाध्यक्ष तीनों से ही उन्होंने क्या है मीटिंग करी, और मीटिंग करने के बाद भारत के संबंध में एक बेहतर कोऑपरेशन, ठीक है, बैटल वॉर के केस में एक बेहतर कोऑपरेशन हो सके, इसलिए टेक्नोलॉजी का आदान प्रदान एंड कोऑपरेशन वाला पार्ट जो है यहाँ पे एग्रीमेंट किया गया है। तो यहाँ पे देखते क्या है कि नरवणे साहब हैं, ठीक है, नरवणे साहब का के साथ ये इमेज दिख रहा है, और नीचे जो देख रहे हैं कि इंडो पाक वॉर 1965, तो यहाँ पे लोंगेवाला युद्ध स्मारक का ये चित्र है। ये समझते हैं 1971 में क्या है, वॉर हुआ था इंडो पाक, इंडो पाक, ठीक है। हम पाकिस्तान के साथ कितनी लड़ाइयां लड़ चुके हैं, तीन लड़ाइयां लड़ चुके हैं, 1965 का, 1971 का और 1999 का करगिल वॉर, ठीक है। तो ये जो पार्ट है लोंगेवाला युद्ध स्मारक में भी उन्होंने विजिट किया था। पोखरण के बारे में आप जानते ही हैं, न्यूक्लियर टेस्ट के न्यूक्लियर टेस्ट वन एंड टू दोनों ही पोखरण में हुआ था, ठीक है। तो ये बातें ऑलरेडी आप जान रहे हैं। तो ये जो होता है लोंगेवाला युद्ध स्मारक, याद रखिएगा, भारत और पाक जब युद्ध हुआ था उसमें जो जितने शहीद हुए थे उनको इसके लिए स्मारक के तौर पे ये चीज बनाया गया था। क्लियर हो गया। आगे देखते हैं हम, आगे कुछ और बातें हैं जिसमें कि देखिए संयुक्त सैन्य अभ्यास धर्म गार्जियन, धर्म गार्जियन 2022 कहाँ पे हुआ था? बेलगाम कर्नाटक में हुआ था, भारत और जापान के बीच में, ठीक है। जो एक वार्षिक सैन्य अभ्यास धर्म गार्जियन 2022 जो क्या है, 27 फरवरी 2022 को विदेशी प्रशिक्षण नोड वहां से शुरू हुआ था और 12 दिनों तक चलने के बाद जो है ये हाल ही में सबमिट हुआ है, कंप्लीट हुआ है 10 मार्च को। तो ये डेट अभी के सिनेरियो में इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन ये जो धर्म गार्जियन 22 क्या है इसे बस आप याद रखिएगा, दैट्स इट. आगे देखते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड अवशोषण और उसके उपयोग के लिए ठोस अवशोषक एड्सॉर्बेंट को संश्लेषित करने की नई रणनीति खोजी गई है। क्या होगा भाई, CO2 की मात्रा एटमॉस्फेयर में बढ़ जाएगी तो क्या होगा, ग्लोबल वार्मिंग होगा, और ये CO2 बड़ा ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, ठीक है। तो इसके अवशोषण से संबंधित क्या है, नई टेक्नोलॉजी, नई इस प्रकार की टेक्निक्स जो है इंट्रोड्यूस की गई है, जो ये टेक्नोलॉजी है। बस इतना जानिए कि इसके कारण जो है एक बहुत बड़ा रिवॉल्यूशन आ सकता है फ्यूचर में ग्लोबल वार्मिंग को कंट्रोल करने के केस में भी और इससे रिलेटेड टेक्नोलॉजी के इनोवेशन में भी, ठीक है। अब यहाँ पे देखते क्या है अगला, रक्षा मंत्रालय ने उद्योग आधारित डिजाइन और विकास के लिए अठारह प्रमुख प्लेटफॉर्मों की पहचान की है। मतलब नए नए प्रकार के जो टेक्नोलॉजी सेक्टर हैं, ऐसे 18 सेक्टर जो है चिन्हित किए गए हैं, जिसमें कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से लेकर हम देखते हैं जो सुपरसोनिक, सबसोनिक, हाइपरसोनिक वाला पार्ट है, जिसमें कि हाई स्पीड से रिलेटेड इक्विपमेंट बनाए जा सकते हैं या डिफेंस इक्विपमेंट बनाए जा सकते हैं। वैसे ही अलग-अलग और सेक्टर हैं, तो 18 ऐसे सेक्टर की पहचान की गई है जो क्या है रिसेंटली डिफेंस मिनिस्ट्री ने इंट्रोड्यूस किया है, जहां पे भारी मात्रा में फ्यूचर में इन्वेस्टमेंट होने वाला है। आईएनएस चेन्नई और आईएनएस तेग का जो है कोलंबो दौरा हुआ है, बस एक लाइन में याद रखें। विज्ञान संचार पर सीएसआईआर एनआईएससीपीआर के राष्ट्रीय सेमिनार का आयोजन, तो बस याद रखेंगे कि ये जो सेमिनार हुआ था किसका, यहाँ पे CSR council of scientific and industrial research, जो भारत में विज्ञान के क्षेत्र में रिसर्च की सबसे बड़ी संस्था है, और दूसरा है एनआईएससीपीआर राष्ट्रीय विज्ञान संचार और नीति अनुसंधान संस्थान, इनके तत्वाधान में क्या है ये आपका सेमिनार हुआ है, जिसमें कि इंडिया के सबसे बड़े-बड़े जो साइंटिस्ट ने पार्टिसिपेट किया था, जिसमें आपको पूछा जाएगा कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट कि भारत के प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार कौन हैं, उन्होंने उनकी अध्यक्षता में हुआ था प्रोफेसर के विजय राघवन, ठीक है। CSIR council of scientific and industrial research के जो डायरेक्टर जनरल कौन है, डॉक्टर शेखर सी मांडे, और वेणुगोपाल अचंता निदेशक कौन है, सीएसआईआर राष्ट्रीय भौतिक प्रयोगशाला के जो हैं यहाँ पे डायरेक्टर हैं। तो ये थर्ड पॉइंट को देखिए, पीआरएल एक कहाँ पे है, फिजिक्स, फिजिक्स रिसर्च लैबोरेटरी कहाँ पे है, अहमदाबाद में है। ये एग्जाम में पूछा जा चुका है।
ठीक है, तो इसके जो चेयरमैन हैं, जो सी एस आई आर से रिलेटेड जो, अ, पी आर एल है वो क्या है, उसके डायरेक्टर जनरल, अ, डायरेक्टर कौन है, वेणुगोपाल अचंता। बस याद रखिएगा, आपको बता दूं कि ये जो है फिजिक्स रिसर्च लैबोरेटरी में एक समय में, अ, जो है सतीश धवन साहब भी यहाँ पे रिसर्च काम किया करते थे बिफोर इंडिपेंडेंस। आफ्टर इंडिपेंडेंस वो जो है फाइनली आगे आए और फिर एक समय बाद जो है वो, अ, भारत में क्या, क्या हुआ कि, अ, जो है सा-, Science & Technology के सेक्टर में और खासकर, अ, जो है आपके स्पेस सेक्टर में उनका बहुत बड़ा योगदान आ रहा। ठीक है, ये बातें बस याद रखेंगे। अब आगे, आगे देखते हैं कि अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी जम्मू क्षेत्र में स्टार्टअप और नवाचार के लिए नए रास्ते खोलेगी। फिर से Science & Technology मिनिस्टर का है। इसमें बस मैं क्रक्स बता दे रहा हूं कि अगर भारत के मैप में अगर देखते हैं तो भारत के मैप में ऊपर से नीचे तक अगर आप देखेंगे तो जितने भी इसरो के सेंटर्स हैं ज्यादातर कहाँ पे हैं, साउथ में हैं। ज्यादातर साउथ में, कुछ कुछ चीजें इधर आ गई अहमदाबाद में, कुछ यहाँ भोपाल में है, कुछ इधर इस प्रकार की, कुछ आप यहाँ पे देख रहे हैं चंडीगढ़ में है। ऐसा करते करते आ रहा है। लेकिन पूरा जो नॉर्थ बेल्ट खासकर जम्मू कश्मीर में एक भी ऐसा न्यूक्लियर सेक्टर का, सॉरी स्पेस सेक्टर का कोई भी ऐसा रिसर्च सेंटर नहीं था। तो अभी जो है हाल ही में प्राइम मिनिस्टर के द्वारा Science & Technology के नि-, स्पेस टेक्नोलॉजी सेक्टर में क्या है, इसमें इन्वेस्टमेंट के लिए पूरा जो है ओपन कर दिया गया है, जिसमें कि प्राइवेट बॉडीज भी, प्राइवेट प्रकार की कंपनियां भी इसमें क्या है, इंट-, अपना इन्वेस्टमेंट कर सकेंगी और फ्यूचर में काफ़ी रिवॉल्यूशन आएगा। इसी टारगेट को लेते हुए ये बड़े-बड़े चीज़ें जो है डिसीजंस लिए जा रहे हैं, जिसमें कि एक चीज़ ये था कि इकोनॉमी को हम स्पेस टेक्नोलॉजी को किसके साथ जोड़ रहे हैं, इकोनॉमी के साथ जोड़ रहे हैं। जैसे कि डिफरेंट अलग-अलग कंट्री के हम क्या करते हैं, सैटेलाइट को लॉन्च करते हैं, क्योंकि हमारी एक्यूरेसी सबसे बेस्ट है पूरे वर्ल्ड सिनेरियो में। तो अलग-अलग देशों के, अ, उनके सैटेलाइट को हम छोड़ते हैं, लॉन्च करते हैं और उसके बदले में रेवेन्यू क्रिएशन होता है जो इंडिया से, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को प्राप्त होती है। दूसरा, हम अंतरिक्ष सहयोग भी क्या हो रहा है, इससे बढ़ रहा है। लाइक हम सार्क सैटेलाइट जैसी चीज छोड़ते हैं, जो जितने भी सार्क कंट्री मेंबर्स हैं एक्सक्लूडिंग ऑफ पाकिस्तान, सभी को हम सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं। तीसरा है कि ये डिप्लोमेसी सेक्टर में भी बहुत बड़ा रोल प्ले करने वाला है, तो ये हम चीजें फ्यूचर में और बढ़ाने वाले, इंक्रीज करने वाले हैं। तो याद रखिएगा ये जो है मेन ऑब्जेक्टिव है। और चूंकि हम देखते हैं कि जम्मू कश्मीर में इसरो का एक भी सेंटर नहीं था, इसलिए जम्मू कश्मीर सेंट्रल यूनिवर्सिटी में स्पेस टेक्नोलॉजी के लिए, स्पेस साइंस के लिए सतीश धवन स्पेस सेंटर का जो है वहां पे इनॉग्रेशन किया गया है। दो ऐसे सेंटर जो है इसरो के रिसेंटली ओपन है, पहला है अगरतला, अगरतला वो कहाँ पे है, त्रिपुरा का, और दूसरा यहाँ पे जम्मू कश्मीर का। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा।
ठीक है, सतीश धवन सेंटर जो है आप देख रहे हैं जम्मू कश्मीर सेंट्रल यूनिवर्सिटी में, और त्रिपुरा मतलब ये नॉर्थ ईस्ट में भी नहीं था, तो नॉर्थ ईस्ट में क्या है अगरतला में ये इसे क्या है रिसेंटली इनॉग्रेट किया गया है। दैट्स इट, आपके लिए इतना काफी है। ये वो नाम है जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, जिसमें कि यहाँ पे देख रहे हैं कि एक कौन है, डॉक्टर राधाकृष्णन सर जो हैं, जो फॉर्मर इसरो के चेयरमैन रहे, इनके नेतृत्व में बहुत बड़ी बड़ी कीर्तिमान जो है इसरो ने रचा हुआ है। ठीक है, इनके बाद याद रखेंगे साइड में जो देख रहे हैं ये है अभी प्रेजेंट में इसरो के चेयरमैन कौन है, एस सोमनाथ। एस सोमनाथ सर जो है ये इसरो के प्रेजेंट में क्या है, चेयरमैन है। ठीक है, और यहाँ पे है जितेंद्र सिंह सर जो आप क्या है, Science & Technology मिनिस्टर है। क्लियर हो गया। बाकी भी साइंटिस्ट ही हैं, और ऊपर में देख रहे हैं कि ये हैं आपके विक्रम साराभाई सर। ठीक है, और इसमें देख पा रहे हैं कि डॉक्टर सतीश धवन को समर्पित करते हुए इनका जो है फाइनली ये जम्मू कश्मीर में उनका नाम से रिलेटेड Science & Technology का स्पेस सेक्टर का आपका सेंटर रिसेंटली इनॉग्रेट किया गया है। ठीक है, दैट्स इट, काफी है इतनी बातें। भारत के पहले स्वदेशी फ्लाइंग ट्रेनर हंसा एनजी ने उन्नीस से पांच, उन्नीस फरवरी से 5 मार्च 2022 तक पुदुच्चेरी में समुद्र स्तर के परीक्षणों का सफलतापूर्वक जो है टेस्ट कर लिया गया है, जो भारत में पहली बार हुआ है, पहला इंडिजिनस है, याद रखिएगा। और यहाँ पे बस इतना याद रखेंगे कि सी, सी एस आई आर राष्ट्रीय एरोस्पेस प्रयोगशाला द्वारा ये विकसित किया गया है, और वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद ये क्या है कि घटक राष्ट्रीय एरोस्पेस प्रयोगशाला एन ए एल के एन ए एल देश के नागरिक क्षेत्र में एकमात्र सरकारी एरोस्पेस अनुसंधान और विकास प्रयोगशाला है। ठीक है, एन ए एल का फुल फॉर्म पूछा जाएगा, या पहली ऐसी जो है फर्स्ट ऐसी पहली बार जो है ये इंडिजिनस प्रकार का ये टेस्टिंग है फ्लाइंग ट्रेनर हंसा एनजी ने किया है, याद रखेंगे, बस इतना काफी है। ठीक है, इसके बाद देखते हैं चंद्रयान 2 पर स्थित स्पेक्ट्रोमीटर, स्पेक्ट्रोमीटर द्वारा नोबल गैसों में से एक आर्गन 40 के जो है वितरण से संबंधित पहली खोज की है। ठीक है, चंद्रयान 2। ठीक है, चंद्रयान 2 के बारे में याद रखेंगे क्या क्या चीज। सबसे पहले 3 पॉइंट है जो आपको स्टैटिक डायनामिक पॉइंट ऑफ व्यू से याद रखना है। पहला है चंद्रयान 2, जिसे कब लॉन्च किया गया था, यहाँ पे 2019 में लॉन्च किया गया था। चंद्रयान कब लॉन्च किया गया था, 2008 में लॉन्च किया गया था। ठीक, ये दो चीज याद रखेंगे। ठीक है, और कहां से लॉन्च किया गया था, S D S C SAR, Satish Dhawan space centre Sriharikota, S D S C SAR.
श्रीहरिकोटा हाई एल्टीट्यूड रेंज कहते हैं, ठीक है। तो श्रीहरिकोटा कहाँ पे है, आप देखते हैं यहाँ पे आंध्र प्रदेश पे है। तो श्री Satish Dhawan space centre Sriharikota high altitude range में क्या है, इसे लॉन्च किया गया था। अब जब ये जो चंद्रयान टू है, इसके तीन जो है इंपॉर्टेंट पार्ट था, क्या क्या था आपको पता है। एक होता था क्या लैंडर, दूसरा क्या है ऑर्बिटर, ठीक है, ऑर्बिट के चारों ओर चक्कर लगा रहा था, और तीसरा क्या यहाँ पे, यहाँ पे देखते हैं उसे रोवर कहते हैं, ठीक है। रोवर का क्या नाम था, रोवर का नाम था प्रज्ञान, ठीक है, जिसे हाल ही में एग्जाम में पूछा गया है। लैंडर का नाम होता अगर लैंड कर लेता तो विक्रम नाम था, ऑर्बिटर जो है चक्कर लगा रहा है तो उसमें क्या लगा हुआ है, स्पेक्ट्रोमीटर। तो स्पेक्ट्रोमीटर के द्वारा नोबल गैस में से एक आर्गन 40 का वहां पे प्रेजेंस पाया गया। कहां पे पाया गया, आपके मून में, ठीक है। तो मून में पाया गया मतलब यहाँ पे दो बड़ी बड़ी बातें आ रही हैं। सबसे पहली बात कि हमने यहाँ पे आर्गन 40 के प्रेजेंस को बता दिया। आर्गन 40 क्या है, नोबल गैस है। नोबल गैस कितने हैं, अक्री गैस इसे कहते हैं। तो नोबल गैस क्या हो सकता है, हीलियम है, ठीक है, हीलियम है, नियान है, उसके बाद आर्गन है, ठीक है, क्रिप्टान है, ठीक है, जेनान है, ठीक है, रेडान है, और कौन सा है लास्ट में देखते हैं, आ, इसे कहते हैं यू यू ओ, यूनोनॉक्टियम कहते हैं। तो ये क्या है देख रहे हैं, तीन तीन छह और सात, सात जो है क्या है, नोबल गैस है, ठीक है, अक्री गैस है, helium, neon, argon, krypton, xenon, radon और यूनोनॉक्टियम, ठीक है, इतने आपके यहाँ पे देख रहे हैं। तो ये हमने पहली बार बताया था। और ये क्या है और कौन सी पहली बात बताएं हम, चंद्रयान वन, चंद्रयान वन 2008 में हमने लॉन्च किया था और फिर डिस्कनेक्ट हो गया था। पूरी दुनिया को चंद्रमा में पानी है कह के बताने वाला जो कोई सैटेलाइट है या जो कंट्री है इंडिया का है, और वो कौन सा है, वो है आपका चंद्रयान वन, ठीक है, जिसको बाद में कनेक्ट कर लिया गया यूएसए के द्वारा, फिर हमको इन्फॉर्म किया गया, और जब वो कनेक्ट हुआ तो चंद्रमा में पानी के प्रेजेंस को उन्होंने क्या कर दिया, सिद्ध कर दिया था, ठीक है। तो ये बातें आपको याद रखनी है जो आपके एग्जाम के लिहाज से इंपॉर्टेंट है। तो इस वीक में इतना ही रखते हैं, नेक्स्ट वीक में मिलते हैं कुछ और इंपॉर्टेंट बातों के साथ जो आपके एग्जामिनेशन रिलेटेड जो है इंपॉर्टेंट फैक्ट होगा, जो Science & Technology और Environment पार्ट से होगा। इस आज के सेशन में किसी प्रकार का कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर पूछिएगा। फ्यूचर में हम कुछ current affairs के कुछ ऑब्जेक्टिव भी हम प्रीवियस और नए जो सेशन के बीच में कुछ ऑब्जेक्टिव के भी क्वेश्चंस कवर किया करेंगे, ताकि कनेक्टिविटी इजी हो और पिछली क्लास का तुरंत रिकॉल हो सके। आज के लिए इतना ही रखते हैं। Thank you so much, have a nice day.